दोस्तों आप देख रहे हैं Genius Maker और मैं यहाँ पर उपस्थित हूँ एक प्यारा सा वीडियो लेकर। दोस्तों कई लोग ये पूछते हैं कि सर कितना हाथ का लग्गी चलता है ये कैसे पता करें। जैसा कि दोस्तों आप लोग को पता होगा, अगर हमारे चैनल पर आप बहुत सारे वीडियो देखते होंगे तो कि धूर, कट्ठा, बीघा, धुरकी, फुरकी, ये सब जो भूमि पैमाइश की जो इकाई है ना, ये सब के वैल्यू में परिवर्तन होता है। जैसे कि मेरे यहाँ एक कट्ठा में होता है चार हजार वर्कड़ी, एक कट्ठा में होता है चार हजार वर्ग कड़ी। अगर इसी चीज को हम फीट में कहें तो सत्रह सौ बयालीस वर्ग फीट, ये हमारे क्षेत्र का जो है यहाँ पर ये वैल्यू है। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि यही सेम वैल्यू आपके क्षेत्र में लागू होता हो। मतलब कि हो सकता है कि आपके यहाँ जो है एक कट्ठा में कुछ और वैल्यू होता हो, यानी कि जैसे कि मेरे यहाँ चार हजार वर्ग कड़ी होता है तो आपके यहाँ हो सकता है कि छत्तीस सौ वर्ग कड़ी होता हो, छत्तीस सौ वर्ग कड़ी या फिर कड़ी का स्क्वायर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये जरूरी नहीं है। इस चीज को आप समझ रहे हैं ना। साथ में वर्ग फीट में अगर कड़ी स्क्वायर में वैल्यू चेंज हो गया तो वर्ग फीट में भी चेंज हो जाएगा, सिंपल सी बात है। या हो सकता है कि एक कट्ठा में पांच हजार वर्ग कड़ी होता हो, छह हजार वर्ग कड़ी होता हो। तो ये आखिरकार चेंज क्यों करता है, और अगर चेंज करता है तो आपके क्षेत्र में कितना हाथ का लग्गी चलता है ये कैसे पता कीजिएगा। कई लोग पूछते हैं कि सर मान के चलिए हमको पता है कि हमारे यहाँ एक कट्ठा में इतना वर्कड़ी है, तो बताइए हम कैसे पता करें कि हमारे यहाँ कितना हाथ का लग्गी चलता है। अब ये लग्गी लग्गी जो बार बार आ रहा है, ये जो आप लग्गी को जो देख रहे हैं, दरअसल बात यह है दोस्तों कि जिस समय सर्वे हो रहा था ना, उस समय लग्गी का प्रयोग किया जा रहा था। लग्गी यानी कि बांस का बड़ा सा डंडा होता था, उसी का प्रयोग किया जा रहा था। तो किसी किसी क्षेत्र में बड़ा लग्गी का प्रयोग किया गया तो कहीं कहीं पर छोटा लग्गी का प्रयोग किया गया, ठीक है। तो उसी के आधार पर जो है धूर कट्ठा बीघा के वैल्यू में परिवर्तन हो गया। क्लियर। देखिए धूर कट्ठा बीघा धुरकी फुरकी ये सब के विषय में अगर आप नहीं जानते हैं तो भाई मेरे चैनल पर बहुत सारे ऐसे वीडियो अपलोड हैं जिसमें सारी चीज़ें मैंने बताया है। अगर आप नहीं देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पर सिंपली सर्च कर सकते हैं dhur katha bigha genius maker, या फिर डिसमिल एकड़ हेक्टेयर के विषय में जानना है तो लिखिए डिसमिल एकड़ हेक्टेयर, जो चीज जानना है लास्ट में Genius Maker लगा दीजिएगा, सर्च कीजिएगा, मेरा वीडियो ऊपर में आ जाएगा, आप देख सकते हैं। बारीकी से मैंने समझाया है। क्लियर। तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको बताने वाले सारा चीज अगर बताएंगे ना तो एक डेढ़ घंटा का वीडियो बन जाएगा, ठीक है। तो हमको यहाँ पर सिलेक्टेड चीज को बताना है, इसीलिए थोड़ा सा कम समय में चीजों को बताने का प्रयास करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एक फार्मूला प्रिपेयर करके देंगे, आपके सामने फार्मूला प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। और आप उस फार्मूला के तहत आप ये निकाल सकते हैं कि आपके क्षेत्र में कितना हाथ का लग्गी चलता है, मतलब जिस लग्गी का प्रयोग किया गया था आपके क्षेत्र में उसका लंबाई क्या था। सिंपल सी बात है, ठीक है। चलिए तो यहां पर दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है, आपको पता होना चाहिए कि एक धूर का जो वैल्यू है, एक धूर का जो वैल्यू है वो एक लग्गी का स्क्वायर होता है। ये मैंने आपको बताया है dhur katha bigha वाला वीडियो में, ओके। ये सब आप जानते होंगे, जैसे कि एक कट्ठा में होता है बीस धूर, एक बीघा में होता है बीस कट्ठा, ठीक है, ये सब जानते ही नहीं जानते हैं। फिर साथ में एक धूर में होता है बीस धूर की, ये सब चीजें आपको जानना चाहिए। फिर डिसमिल, एकड़, हेक्टेयर, ये सब का वैल्यू चेंज नहीं करता, एक बात ध्यान में रखिएगा। जैसे एक डिसमिल का वैल्यू एक हजार वर्ग कड़ी होता है तो होता है, या चार सौ पैंतीस दशमलव छह वर्ग फीट होता है तो होता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। एकड़ में परिवर्तन नहीं होता है, हेक्टेयर में भी नहीं होता है, एयर में भी नहीं होता है। ये सारी चीजें बात ध्यान में आपको रखनी है। केवल dhur katha bigha धुरकी फुरकी। साथ में यूपी के क्षेत्र में चले जाइए तो बिस्वा, बिस्वांसी, कंचवांसी, ये सब भी जो है चेंज होता है। खैर अब दोस्तों यहां पर देखिए, एक धुर बराबर होता है एक लग्गी का स्क्वायर, एकदम सिंपल सा फार्मूला है, क्लियर। अब यहां पर हम मान के चलते हैं, माना माना एक्स हाथ का लग्गी चलता है, माना एक्स हाथ का लग्गी लग्गी चलता है। देखिए फार्मूला हम यहां पर बना रहे हैं, ठीक है, एकदम शॉर्ट में, कोई दिक्कत नहीं होगा, यहां पर देख लीजिएगा, ओके। तो यहां पर क्या हो जाएगा, इसको दो भाग में बांटते हैं ताकि जो है चीजें और आगे बढ़े। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, एक धुर बराबर हो जाएगा, एक धुर बराबर हो जाएगा, यहां पर एक लग्गी, तो हम मान लिया एक्स हाथ का चलता है, मतलब एक लग्गी का जो वैल्यू है ना एक्स हाथ है, तो इस जगह पर हम क्या करेंगे, एक्स हाथ लिख देंगे, ठीक है। तो एक्स हाथ का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, ओके। एक धुर का वैल्यू एक्स हाथ का स्क्वायर, क्लियर। एक लगी की जगह पर हम रख देंगे क्योंकि एक्स हाथ का लगी चलता है, मान लिए, ओके। चलिए अब दोस्तों यहां पर आप क्या कर सकते हैं, हाथ को या तो फीट में चेंज कर दीजिए, या तो वर्कड़ी में, या मीटर में, गज में, जिसमें आप चेंज करना चाहें, जिसमें आपको वैल्यू पता हो। जैसे अगर आपके क्षेत्र में एक कट्ठा में, एक कट्ठा में, एक कट्ठा में कितना वर्ग फीट होता है या फीट का स्क्वायर होता है, साथ में कितना कड़ी का स्क्वायर होता है, अगर ये सब पता है आपको, अगर ये सब पता है, अगर फीट में आपको पता है, कड़ी में पता है, तो आप प्रयास कीजिए कि ये जो यहाँ पर हाथ है ना उसको हम फीट में बदल दें या कड़ी में बदल दें, ठीक है। उसके आधार पर ही फार्मूला आप प्रिपेयर कर सकते हैं। हम लोग जल्दी जो है गज का या फिर मीटर का या फिर हाथ का, ये सब इकाइयों का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। हम लोग फीट का या फिर कड़ी का प्रयोग करते हैं भूमि पैमाइश के क्षेत्र में, क्लियर। चलिए तो दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले फीट वाला हम फार्मूला निकालेंगे, ठीक है। मान के चलिए कि आपको एक कट्ठा का वैल्यू जो है आपके क्षेत्र में फीट में पता है कि एक कट्ठा में भैया हमारे यहाँ होता है सोलह सौ वर्ग फीट या एक हजार फीट, जितना भी होता है, क्लियर। तो हम यहाँ क्या करेंगे, एक्स हाथ इसको फीट में कन्वर्ट करने के लिए एक्स गुना में क्या करेंगे, 1.5 से गुना करेंगे, तो ये चीज जो है फीट में कन्वर्ट हो जाएगा।
चीज है आई, किसमें कन्वर्ट हो गया, फीट में। अब ये कैसे हुआ, क्योंकि हम लोग जानते हैं भाई चूंकि जो है एक हाथ बराबर क्या होता है पता है, 1.5 फीट, यानी डेढ़ फीट होता है। एक हाथ का जो लंबाई है ना, यहां से लेकर के यहां तक वो डेढ़ फीट होता है। इसीलिए हम लोग यहां पर अगर x हाथ है तो x को गुना हम 1.5 फीट से करेंगे तो फीट में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, ये लॉजिकल चीज है। चलिए अब दोस्तों यहां पर क्या करेंगे, अब ये जो स्क्वायर है ना, x का भी स्क्वायर है, 1.5 का भी स्क्वायर है और फीट का भी स्क्वायर है, होल स्क्वायर है ना, ये शुरू से ही स्क्वायर आते रहा है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर दोस्तों अगर 1.5 का स्क्वायर करेंगे तो ये 2.25 हो जाएगा, क्लियर। और यहाँ क्या हो जाएगा, x फीट और यहाँ पर होल स्क्वायर इसको रहने देते हैं, क्लियर, कैलकुलेशन के लिए सुविधा रहेगा। अब दोस्तों अगर आपको एक कट्ठा का वैल्यू पता है, अगर आपको एक कट्ठा का वैल्यू पता है, अगर कट्ठा में आपको फार्मूला निकालना है तो क्या कीजिए, आपको पता है कि भैया 20 धुर में होता है एक कट्ठा, तो यहां पर एक धुर का वैल्यू निकल रहा है, तो हम 20 धुर का अगर 20 से दोनों तरफ गुना कर देंगे तो मामला तो सॉल्व हो जाएगा। तो क्या करेंगे, जो यहां पर एक धुर है ना, एक धुर जो है इसको हम 20 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर इधर मल्टीप्लाई किए हैं तो इधर भी हमको 20 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो जब यहाँ 20 को गुना अगर एक धुर से करेंगे तो 20 धुर हो जाएगा। 20 धुर कहने का मतलब एक कट्ठा हो जाएगा, एक कट्ठा हो जाएगा, और एक कट्ठा बराबर में यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों। अब 20 को गुना इससे कीजिए तो यहाँ हो जाएगा दो पच्चीस दस, जीरो हाथ में बच गया एक, फिर दो दूना चार और एक पाँच, और फिर यहाँ दो दूना चार, ठीक है, और एक जीरो यहाँ पर, और दो अंक के बाद दशमलव तो यहाँ पर, यानी 45 आया कुल मिलाकर। कितना आया, 45 आया। और यहाँ एक्स फीट का क्या है, होल स्क्वायर है। अब दोस्तों अब आगे बढ़ेंगे हम लोग, क्या करेंगे, एक कट्ठा। अब यहाँ देखिए इस चीज को आप इधर ला सकते हैं, उस चीज को उधर जा सकते हैं, या फिर आप इसको एक्स फीट का यहाँ क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर बराबर में हो जाएगा एक कट्ठा, एक कट्ठा डिवाइडेड बाय 45 नहीं होगा। जैसे कहने का मतलब ये जो 45 है इधर डिवाइड में आ गया तो ये वाला बच गया, तो ये वाला चीज जो है बराबर हो जाएगा एक कट्ठा डिवाइडेड बाय 45। अब यहाँ देखिए स्क्वायर, स्क्वायर को यहाँ पर हटाइए, तो स्क्वायर को हटाएंगे तो एक्स फीट बराबर में क्या आ जाएगा, स्क्वायर को उधर ले जाएंगे तो रूट में चला जाएगा, यानी रूट अंडर हो जाएगा एक कट्ठा divided by four five, clear, एक कट्ठा डिवाइडेड बाय फोर फाइव। अब दोस्तों अगर आपको एक कट्ठा का वैल्यू फीट में पता है तो ये हुआ आपका फार्मूला, वैल्यू आप रखिए और तुरंत जो है आप पता कर लीजिए कि हमारे यहाँ कितना हाथ का लगी चलता है। ये फर्स्ट फार्मूला हुआ आपका। मतलब जैसे कि मान के चलिए हमारे यहाँ जो है, हमारे यहाँ भी निकाल के देख लेते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ जो है एक कट्ठा में होता है चार, सत्रह सौ बयालीस वर्ग फीट। तो क्या करेंगे, तो यहाँ हो जाएगा एक्स फीट बराबर में क्या हो जाएगा दोस्तों, रूट अंडर यहाँ पर देखिए एक कट्ठा है, एक कट्ठा की जगह पर हम क्या लिखेंगे, सत्रह सौ बयालीस डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, पैंतालीस। आपको एक कट्ठा का जो वैल्यू पता रहेगा, अगर यहाँ फीट वाला फार्मूला है तो फीट में ही लिखिएगा, क्लियर। अब ये फीट में है भैया तो अंदर में फीट का स्क्वायर रहेगा ना, सत्रह सौ बयालीस फीट का स्क्वायर ना होता है, ये पैंतालीस तो एक फैक्टर हो गया आपका, क्लियर। चलिए तो यहाँ पर दोस्तों अब सत्रह सौ बयालीस को पैंतालीस से डिवाइड कीजिए। चलिए मेरे पास यहाँ पर मोबाइल फोन है, हम डिवाइड करते हैं तुरंत। क्या है भैया, सत्रह सौ बयालीस डिवाइडेड बाय कितना है, फोर्टी फाइव। ओके, तो यहाँ पर आ जाता है दोस्तों रूट अंडर अड़तीस दशमलव सात एक फीट का स्क्वायर। ओके, तो यहाँ क्या हो जाएगा, अब अड़तीस दशमलव सात एक का आप वर्गमूल निकालिए। वर्गमूल वगैरह निकालने के लिए आप जानते ही होंगे, ठीक है, हम वीडियो बनाए हैं, अगर नहीं जानते हैं तो सर्च करिए यूट्यूब पर वर्गमूल Genius Maker, मेरा वीडियो आ जाएगा, बहुत सारे अपलोड हम किए हुए हैं, ठीक है। चलिए वर्गमूल अगर निकालेंगे तो अड़तीस दशमलव हो जाएगा यहाँ पर सात एक, तो यहाँ पर दोस्तों सिक्स पॉइंट टू टू इतना आया। इतना क्या चाहिए, फीट का स्क्वायर है, इसको निकालेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फीट हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है, एक्स फीट पहले से है, तो यहाँ पर देखिए फीट और फीट कट जाएगा, यानी एक्स का वैल्यू कुल मिलाकर कितना आया, सिक्स पॉइंट टू टू। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे यहाँ कितना हाथ का लगी चलता है, छह दशमलव दो दो हाथ का लगी चलता है, यानी एक्स का वैल्यू जो आया वही समझिए कि आपके क्षेत्र का लग्गी का मान है। सिंपल सा बात है। तो ये फार्मूला हुआ तब जब आपको एक कट्ठा का वैल्यू किसमें पता हो, फीट में पता हो। हो सकता है कि आपको एक कट्ठा का वैल्यू वर्कड़ी में पता हो, तो उसके लिए क्या फार्मूला होगा। तो इसी तरह से आप फार्मूला आप वर्कड़ी वाला भी निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे कि चलिए निकाल के बता ही देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाएगा। ये वाला कैसे निकालना है समझ में आ गया ना, आपको कुछ नहीं करना है भाई, केवल इस जगह पर जो है ना एक कट्ठा का वैल्यू आप रख दीजिए, आप जो जानते हैं बस, और इसको कैलकुलेट कर दीजिए, बस एक्स का जो वैल्यू निकलेगा उतना हाथ का लगी आपके क्षेत्र में चलता है। एकदम सिंपल सा नियम है ये, ठीक है, कोई दिक्कत, बस इस फार्मूला में आपको एक कट्ठा का वैल्यू रख देना है फीट में। दूसरा फार्मूला लगाते हैं हम लोग, चलिए वर्ग कड़ी वाला निकालते हैं, वर्ग कड़ी वाला, ठीक है। तो दोस्तों हमको पता है कि एक धुर का जो वैल्यू है भैया, एक धुर का वैल्यू जो है, हम यहाँ पर x हाथ माने हैं तो यहाँ पर x हाथ का ही स्क्वायर होगा, x हाथ का ही क्या होगा, स्क्वायर होगा। ओके, अब दोस्तों हम इस हाथ को क्या करेंगे, हम कड़ी में चेंज करेंगे, क्योंकि हमको एक कट्ठा को जो वैल्यू है वो कड़ी में हमको पता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, x को गुना two point two point two seven three से गुना करेंगे, ये चीज कड़ी में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि एक हाथ में होता है टू पॉइंट टू सेवन थ्री। यहाँ पर इधर साइड में लिख सकते हैं एक हाथ बराबर Two point two seven two या थ्री कड़ी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको आप नोट कर सकते हैं। चलिए अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ही गुना करेंगे, अब इतना कड़ी होता है, स्क्वायर है तो स्क्वायर रहेगा ही रहेगा। अब 2.273 को क्या कीजिए, स्क्वायर कीजिए, क्योंकि स्क्वायर है, सबका स्क्वायर है, ठीक है। चलिए 2.273 गुना 2.273, तो यहाँ आ जाता है दोस्तों 5.166, ठीक है। और ये तो स्क्वायर की स्क्वायर ये तो हो ही गया, एक्स को भी अभी स्क्वायर नहीं करते हैं, एक्स को रहने देते हैं और कड़ी को भी रहने देते हैं और यहाँ पर जो है स्क्वायर लगा देते हैं, ठीक है। चलिए तो ये क्या आया, एक धूर का वैल्यू आया। हमको एक कट्ठा का वैल्यू पता है ना, इसीलिए क्या करेंगे, दोनों तरफ 20 से गुना कर देंगे ताकि इधर एक कट्ठा आ जाए, इधर भी 20 से गुना कर देंगे। ओके, तो यहाँ 20 धूर हो जाएगा, 20 धूर कहने का मतलब एक कट्ठा, एक कट्ठा बराबर में क्या हो जाएगा, बराबर में इस 20 को गुना इससे कीजिए, ठीक है, यानी गुना में हो जाएगा 20, तो 103.33 आया। ओके, अब यहाँ x क्या है, कड़ी का होल स्क्वायर है। ओके, चलिए अब यहाँ क्या करेंगे दोस्तों, x कड़ी का होल स्क्वायर बराबर में हो जाएगा एक कट्ठा बटा में क्या हो जाएगा एक सौ तीन दशमलव तीन तीन। ओके, एक सौ तीन दशमलव तीन तीन। चलिए अब यहाँ x कड़ी, x कड़ी बराबर में हो जाएगा एक कट्ठा, ठीक है, एक कट्ठा बटा में एक सौ तीन दशमलव तीन तीन, और चूंकि यहाँ पर जो स्क्वायर है बराबर के उधर जाएंगे तो किस में चला जाएगा, रूट में चला जाएगा। ओके, तो दोस्तों ये हो गया आपका दूसरा फार्मूला। मतलब जब आपको एक कट्ठा का वैल्यू कड़ी में पता हो, वर्ग कड़ी में, तो बस इसमें रख दीजिए, सिंपली जो x का वैल्यू आएगा वही होगा आपका क्या चीज, कितना हाथ का लगी चलता है वो निकल जाएगा। क्लियर? यहां तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं। हम जो यहाँ पर जैसे हमारे यहाँ जो है सत्रह चार हजार वर्ग कड़ी में होता है एक कट्ठा, ठीक है, तो देखिएगा six point two eight two आएगा। क्लियर? दूसरा यूनिट में निकालेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों x बराबर में क्या हो जाएगा, देखिए एक कट्ठा का वैल्यू जो है हमारे यहाँ होता है चार हजार वर्ग कड़ी, चार हजार डिवाइडेड बाय कितना है, एक सौ तीन दशमलव तीन तीन है। चलिए चार हजार को हम डिवाइड करते हैं एक सौ तीन दशमलव तीन तीन से, तो ये अड़तीस दशमलव सात आता है, अड़तीस दशमलव सात एक आता है। अब इसका अगर वर्गमूल हम निकालेंगे अड़तीस दशमलव सात एक का, अड़तीस दशमलव सात एक का, ठीक है, क्या चीज़ वर्गमूल ना, तो ये देखिए यहाँ पर भी जो है सिक्स पॉइंट टू टू ही आया। ओके, तो उस समय भी जब हम वर्ग फीट वाला फार्मूला से रखे थे एक कट्ठा के वैल्यू यहाँ पर सत्रह सौ बयालीस वर्ग फीट, ठीक है, तो भी जो है मेरा वैल्यू जो है कितना हाथ का लगी चलता है वो इतना ही आया था, वर्कड़ी में रखें वही आएगा, ये हमारे क्षेत्र का है। तो आपके क्षेत्र का जितना भी होता होगा एक कट्ठा का वैल्यू बस केवल आपको यहां पर रख देना है, उसके आधार पर कितना हाथ का लगी चलता है छू मंतर जैसा निकल जाएगा। सिंपल सी बात है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। अगर आपको दोस्तों सिंपल सा बात मैं फिर से दोहरा दे रहा हूं, जो लोग समझ गए यहां पर वीडियो को स्टॉप कर सकते हैं, फिर से मैं दोहरा दे रहा हूं। अगर आपको एक कट्ठा का वैल्यू फीट में पता है, वर्ग फीट में, तो बस उसको यहां पर रख देना है, कैलकुलेट कर देना है, बस निकल जाएगा आपका वैल्यू। क्लियर। जैसे कि मान के चलिए आपके यहाँ हो सकता है, आपके यहाँ हो सकता है कि एक कट्ठा में जो है मान के चलिए कि 2200 स्क्वायर फीट होता हो, तो एक कट्ठा की जगह पर आपको क्या कर देना, 2200 लिख देना है, डिवाइडेड बाय यहाँ पर 45 हो जाएगा, ओके, बस डिवाइड करके उसका वर्गमूल निकाल दीजिए, ठीक है, उस फीट फीट कट जाएगा और फिर एक्स का वैल्यू जो निकलेगा वही समझिए कि उतना हाथ का हमारे यहाँ लग्गी चलता है, यानी उतना हाथ का लग्गी, बड़ा लग्गी से हमारे यहाँ नापा गया है। जैसे 6.22 का मतलब इतना हाथ, क्या इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जो लग्गी का लंबाई है ना वो छह हाथ, यहां से लेकर के यहां तक छह हाथ और दशमलव में दो दो, यानी छह हाथ से हल्का ज्यादा या सवा छह हाथ आप मोटा मोटी कह सकते हैं, उतना लंबाई का लग्गी का प्रयोग करके हमारे यहाँ सर्वे किया गया है। इसीलिए एक कट्ठा का वैल्यू जो है हमारे यहाँ 4000 वर्ग कड़ी है या 1742 वर्ग फीट है। तो ये सारी चीजें हैं बस। और अगर आपको दोस्तों वर्ग कड़ी में वैल्यू पता है तो बस यहां पर रख दीजिए, कैलकुलेट कीजिए, कड़ी कड़ी कट जाएगा, एक्स का वैल्यू आपको निकल जाएगा। एक्स, एक्स कहने का मतलब क्या चाहिए, यहाँ पर जो एक्स हाथ जो हम माने हैं, एक्स का वैल्यू निकल गया तो उतना हाथ का लगी चलता है, बस निकल गया, ठीक है। अब ज्यादा इस पर हम चर्चा नहीं करेंगे, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, कोई बड़ी बात नहीं है। और भी अगर बारीकी से आपको जानना है, ठीक है, तो पहले आपको dhur katha bigha डिसमिल एकड़ हेक्टेयर ये सब सारा चीज़ को विषय में आपको समझना होगा, तब जाकर के आप चीज़ों को अच्छा ढंग से समझ पाएंगे, एनालाइज कर पाएंगे, ठीक है। और अगर हमारे चैनल पर आप जुड़े हुए हैं तो जुड़े रहिए। फिर से यहाँ पर जो है नया कोर्स लॉन्च होने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि Genius Maker नाम का एप्लीकेशन मेरा जो प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, वहाँ पर हम कोर्स भी कराते हैं, मतलब प्रशिक्षण भी देते हैं, साथ में भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त सर्टिफिकेट भी प्रदत्त करते हैं। तो अगर आपको वो कोर्स करना है और भविष्य में आगे बढ़ना है तो आप उस कोर्स के साथ ज्वाइन कर सकते हैं और एक हुनर प्राप्त कर सकते हैं सर्टिफिकेट के साथ। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।